हेलो फ्रेंड्स, meetus kitchen में आप सभी का स्वागत है।
आज मैं घर पर बहुत ही आसान तरीके से बाज़ार में बिकने वाले besan की टेस्टी गुड़ वाले सेव बनाना बताऊंगी। इसे आप त्योहारों पे बना सकते हो या फिर आपका जब भी मीठा खाने का मन करे तो आप ज़रूर बनाना। सर्दियां आने वाली हैं, सर्दियों में ये सेव बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो चलिए देर ना करते हुए गुड़ वाले besan ke sev banana शुरू करते हैं। besan ke sev बनाने के लिए सबसे पहले एक फैला हुआ बर्तन ले लीजिए जिसमें आपको besan को गूंथना है। अब मैं इसमें 2 कप besan डाल देती हूँ। तो ये मैंने 2 कप भर के besan लिया है। आप कोई भी कटोरी से मेज़रमेंट ले सकते हो या कप ले लीजिएगा, और जो भी चीज़ें मैं डालूँ उसी हिसाब से आप डाल सकते हैं। अब यहाँ मैं इसमें डाल देती हूँ ये 4 बड़े चम्मच Oil, जिसे मैंने हल्का गुनगुना किया है, यानी थोड़ा सा गर्म कर लेना तेल को। इससे हमारे सेव बहुत खस्ता बनते हैं। ये बहुत ही स्पेशल ट्रिक है जिसे आप ज़रूर इस्तेमाल करना। और साथ ही साथ इसमें 1/4 कप Baking soda यानी खाने वाला सोडा डालेंगे। अब बस हमें तेल के साथ besan को अच्छे से मिला लेना है। Besan के साथ मैंने तेल अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही आपको besan गूंथना है। तो इतने besan को गूंथने के लिए मेरा आधे कप से थोड़ा ज़्यादा पानी इस्तेमाल हुआ है और बाकी पानी मेरा बच गया दोस्तों। अब हाथ पे हम थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और इसे हम एक बार अच्छे से चिकना कर लेते हैं, यानी अच्छे से गूंथ लेते हैं। Besan शुरू में बहुत स्टिकी होता है, लेकिन जब आप इसे अच्छे से गूंथ लोगे तो ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा आपके हाथों पर। तो ये देखिए besan मैंने अच्छे से गूंथ लिया। मैं आपको इसे खींच के दिखाती हूँ किस तरीके से हमारा डो खिंच रहा है। चलिए मैं इसे रोल करके रख देती हूँ और अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। उसके बाद हम इससे अपने सेव बनाएंगे। 10 मिनट हो गए हैं, डो हमारा सेट हो गया। आज हम सेव मशीन का इस्तेमाल कर कर सेव बनाएंगे। ये मशीन का हैंडल होता है और इसके ऊपर ये जो बटन है इसे यूज़ करके हम इसे खोलते हैं। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो आपने बटन लिया है इसे दबा दोगे तो इसके ऊपर जो हमारा एक हैंडल निकलता है वो ओपन होता है, यानी इसे ऊपर नीचे करने के लिए आपको इस बटन को दबा के रखना होगा। तो अब हम इसके अंदर तेल लगाएंगे।
और यहाँ इसमें हमने ये जालियाँ ली हैं। ये जालियाँ देख सकते हो आप, बहुत सारी तरीके की जाली आती हैं। सेब बना, सेब बनाने के लिए बहुत तरीके की जाली आती हैं। तो मैं आज इसमें से ये जो मीडियम साइज़ की छेद वाली जाली है, इसे यूज़ करके सेब बनाने वाली हूँ। आपको थोड़ा मोटा सेब चाहिए तो स्टार शेप में भी जाली आती है, आप वो लगा सकते हो। या फिर पतले सेब बनाने हैं तो पतली वाली जाली भी लगा सकते हो। जाली को भी हम Oil से ग्रीस कर लेंगे और इसे हम इस मशीन में आगे की तरफ लगा लेते हैं। तो इधर आप जाली फिट कर सकते हैं, जो भी जाली आपको लगानी है वो जाली आप इस तरीके से फिट कर लीजिएगा। अब हम besan का डो लेकर इसे हल्का सा लंबा कर लेते हैं, पतला कर लेंगे ताकि वो मशीन में आराम से आ जाए। ये देखिए इस तरीके से आपको इसे भर लेना है। अभी इसमें थोड़ी जगह और है तो मैं थोड़ा सा besan लेके और भर देती हूँ इसे। मशीन में मैंने besan का डो अच्छे से भर लिया। अब हम इसे बंद कर लेंगे। मशीन में कैसे डो भरते हैं ये मैंने आपको पूरा दिखाया है फ्रेंड्स, आप देख रहे हो। इस तरीके से हमें बिल्कुल तैयार कर लेना है और जो इसके साइड में हैंडल है बस इसे दबाते जाना है और सेब इसमें से निकल जाता है। तो चलिए जल्दी से हम अपने besan ke sev banana शुरू कर देते हैं। अब इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है, थोड़ा सा besan का डो डालकर चेक कर लेते हैं। देखिए besan का जो हमने गोली बनाकर डाली थी वो ऊपर आ गई है, यानी तेल हमारा गर्म हो गया है। आपको एक और बात का ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं होना चाहिए, नहीं तो जैसे ही आप सेब डालेंगे वो तुरंत लाल हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अब बस हैंडल को प्रेस करते जाएंगे और इसमें हम सेब डालते जाएंगे। देखिए इस तरीके से बस हैंडल को घुमाते जाइए और सेब निकालते जाइए तो बहुत आसानी से हमारी सेब बनकर तैयार हो जाते हैं। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इन्हें पलट कर फ्राई करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ मैं इन्हें थोड़ा सा तोड़ लूँगी ताकि हमारे सेब अच्छे से सिक जाएं। तो फॉक की हेल्प से मैंने तोड़ लेती हूँ, इससे सेब बहुत ही बढ़िया अंदर तक सिकता है, बिल्कुल कच्चा नहीं रहता। तो यहाँ मैंने सेब को अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक फ्राई कर लिया और सेब को मैंने एक प्लेट पर निकाल लिया है। सेब हमारे बिल्कुल तैयार हो गए हैं। besan के ये खस्ता बहुत ही बढ़िया सेब तैयार हैं। और अगर आप चाहो तो इन्हें नमकीन भी बना सकते हो, बस इसमें नमक ऐड करके आप नमकीन सेब बना लीजिएगा। लेकिन मैं आज आपको यहाँ मीठे गुड़ वाले सेब बता रही हूँ। तो तो उसके लिए यहाँ मैंने ये डेढ़ कप गुड़ ले लिया है और गुड़ की जो मात्रा है वो आप थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हो। ये आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है कि अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो थोड़ा सा ज़्यादा गुड़ ले लेना, कम मीठा पसंद करते हो तो थोड़ा कम गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब गैस पे मैंने पैन को गरम कर लिया है और इसमें हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ को हमें लो फ्लेम पर चला लेना है। बहुत ज़्यादा मोटे मोटे पीसेस गुड़ के मत लीजिएगा। गुड़ को हल्का सा फोड़ लेना है ताकि गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाए। देखिए, लो फ्लेम पर हमारा गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है। बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, ना ही हमें पानी का इस्तेमाल करना है यहाँ दोस्तों, क्योंकि ये गुड़ की जो चाशनी है ये बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। अब देखिए, गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। बस इसी तरीके से हम इसे चलाकर थोड़ा सा पकाएंगे। लगभग दो मिनट तक आप इसे पकाते रहिएगा। बस गैस का फ्लेम लो पर ही रखना है, लो फ्लेम पर ही आप इसे पकाइएगा। अब मैं यहाँ इसे एक फ्लेवर दूंगी, तो मैंने इसे कश्मीरी केसर फ्लेवर दिया है। थोड़ा सा एसेंस डाला है मैंने। ये बिल्कुल ऑप्शनल है दोस्तों, बिना एसेंस के भी आप बना सकते हो, पर अगर आप अपनी पसंदीदा एसेंस डालना चाहते हो या फिर आप यहाँ इलायची फ्लेवर देना चाहते हो तो वो भी दे सकते हो। अब ये देखेंगे आप कि दो मिनट में ही हमारा गुड़ अच्छे से पक गया है, काफ़ी गाढ़ा हो गया है। बिल्कुल पानी इस्तेमाल नहीं करना है आपको। जब इस तरीके से गुड़ अच्छा सा पक जाए तब आपको इसमें सेव डाल देने हैं और सेव डाल के अच्छे से गुड़ के साथ मिक्स कर लेना है। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, बस लो फ्लेम पे दो मिनट आप गुड़ पकाएंगे तो आपका चाशनी जो है वो बिल्कुल तैयार हो जाएगी। अब हम गैस बंद कर देते हैं और besan ke sev को गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जैसे जैसे गुड़ की चाशनी ठंडी होगी वैसे वैसे ये besan के ऊपर चिपकना शुरू हो जाएगी और हमारे बहुत ही बढ़िया गुड़ के मीठे पारे बिल्कुल तैयार हो जाएंगे, यानी शक्कर पारे बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए हमारे गुड़ के शक्कर पारे बिल्कुल तैयार हैं। वाओ, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। देख सकते हो आप कितनी बढ़िया कोटिंग हो गई है। मैं आपको ये तोड़कर दिखाती हूँ, एकदम खस्ता हमारे gur ke sev बनकर तैयार हो गए। बहुत ही हेल्दी हैं क्योंकि हमने इन्हें besan से बनाया है। तो आप अपने घर पर कब ये गुड़ के शक्कर पारे बना रहे हो जल्दी से कमेंट करके बताना और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।